आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं अर्जिता। टीवी का सबसे कंट्रोवर्शियल शो बिग बॉस 15 शुरू हो गया है। हर बार की तरह इस बार भी बिग बॉस सुर्खियों में बना हुआ है। 2 अक्टूबर को शुरू हुआ बिग बॉस 15 पहले दिन से ही चर्चा में आ गया था। अब भला बिग बॉस शुरू हो और उसको लेकर चर्चे ना हो, ऐसा तो होने वाला नहीं है। बिग बॉस 15 के दर्शकों ने पहला weekend ka vaar एपिसोड देखा होगा। इस सीजन का पहला हफ्ता काफी उतार चढ़ाव से भरा रहा। पहले वीकेंड में सलमान ने अपने फैंस का खूब मनोरंजन किया। इस weekend ka vaar के दौरान सलमान ने कंटेस्टेंट को जमकर फटकार लगाई तो वहीं अपने जोक से लोगों को हंसाया भी। इस बीच salman khan ने कहा कि ये शो सुपर फास्ट स्पीड से चल रहा है। उन्होंने ये बात ieshaan sehgal और miesha अय्यर के सुपर फास्ट प्यार को देखकर कही थी। दोनों एक हफ्ते के भीतर ही एक दूसरे के काफी करीब आ गए हैं। बिग बॉस 15 के पहले हफ्ते के दौरान घर वालों और दर्शकों ने उनके बीच गहरी दोस्ती देखी और weekend ka vaar का पहला एपिसोड टेलीकास्ट होने तक ये प्यार में बदल गया। वहीं नए प्रोमो में देखा जा रहा है कि दोनों अब कैमरे के सामने कोजी कोजी होते नजर आ रहे हैं और सहज भी महसूस कर रहे हैं। दरअसल शो के लेटेस्ट प्रोमो में ईशान और miesha एक दूसरे को किस करते नजर आ रहे हैं। वीडियो में वे एक साथ बिस्तर पर गले मिलते और लेटे हुए नजर आ रहे हैं। दोनों के कई कोजी पल इस प्रोमो में देखे जा सकते हैं। घर वाले भी अब इस नए जोड़े की बातें कर रहे हैं। ईशान ने कबूल किया कि वो सिर्फ आठ दिनों में उनके काफी करीब महसूस करते हैं। वहीं ऐसा कहने पर miesha ने रोका, लेकिन ईशान ने आगे कहा कि मैं एक्चुअली ऐसा महसूस करता हूं कि हमारे बीच एक गहरा संबंध है और सिर्फ आठ दिन पहले मिला हूं, ऐसा महसूस नहीं होता है। मैं आपको सचमुच पसंद करता हूं। miesha ने ईशान को कुछ समय देने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने miesha से कहा कि मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। इसके बाद miesha ने कहा कि आप ही बोले हो ना कि मैं आपकी हूँ, तो मेरा कोई हक नहीं बनता ना बोलने का। उन्होंने एक दूसरे को प्यार से किस भी किया। गौरतलब है कि सामने आए प्रोमो वीडियो में दोनों के कई इंटीमेट मोमेंट्स हैं। दोनों एक दूसरे में डूबे दिख रहे हैं। यहाँ तक कि दोनों एक ही बेड भी शेयर कर रहे हैं। हालांकि बाकी कंटेस्टेंट्स ने इसकी आलोचना भी की, लेकिन फिर भी उनकी प्रेम कहानी तेज गति से आगे बढ़ रही है। यहाँ तक कि सलमान ने भी इसे फास्टेस्ट रोमांस बताया। रविवार के एपिसोड में ईशान को miesha का बचाव करते देख सलमान ने उन्हें उनका वकील बताया और दोनों को चिढ़ाया भी। बहरहाल अब देखना ये होगा कि बाकी सेलिब्रिटी कंटेस्टेंट कपल्स की तरह क्या ये कपल भी बिग बॉस के आखिरी दिनों तक टिक पाएगा या फिर यहाँ से बाहर निकलने के बाद फुस हो जाएगा। खैर, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को। वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।